Corona virus से इस समय पूरी दुनिया जंग लड़ रही है। वहीं अमेरिका भी कोरोना के संक्रमण से बुरी तरह प्रभावित है। न्यूयॉर्क स्टेट को अमेरिका का वुहान भी कहा जा रहा है। जानकारी के अनुसार अब तक करीब एक लाख बयालीस हजार सात सौ पैंतीस से ज्यादा पॉजिटिव केस सामने आ चुके हैं। वहीं करीब दो हजार चार सौ नब्बे लोगों की मौत हो चुकी है। सिर्फ न्यूयॉर्क में संक्रमण से मरने वालों की संख्या एक हजार पाई गई है। इसी के चलते न्यूयॉर्क के गवर्नर एंड्रयू ने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को चेतावनी दी है कि ऐसा ही चलता रहा तो शहर में हजारों मौतें और हो जाएंगी। न्यूयॉर्क के गवर्नर एंड्रयू क्यूमो ने चेतावनी दी है कि covid-19 का केंद्र बन चुके अमेरिका के न्यूयॉर्क में कोरोना सबसे भीषण दौर में है और सरकार को ज़रूरी कदम उठाने चाहिए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यहाँ एक दिन पहले ही लॉकडाउन के फैसले के चलते ट्रंप ने न्यूयॉर्क में यात्रा पर प्रतिबंधों का ऐलान किया था। बता दें कि इस मामले को लेकर रविवार को ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्यूमो ने कहा कि न्यूयॉर्क में एक दिन में वायरस संक्रमण के कारण मरने वालों की संख्या दो सौ सैंतीस से बढ़कर सात सौ अट्ठाईस से नौ सौ पैंसठ पर पहुंच गई है। एक दिन में मौत का ये आंकड़ा सर्वाधिक है। दिन के अंत तक मृतक संख्या एक हजार के पार पहुंच गई है। न्यूयॉर्क सिटी में शनिवार रात से रविवार सुबह तक एक सौ इकसठ लोगों की मौत हो गई, जिससे राज्य भर में मौत का आंकड़ा एक हजार के पार पहुंच गया। क्यूमो ने कहा कि इस महामारी का प्रकोप कम होने से पहले हजारों लोगों की मौत हो चुकी होगी। मुझे नहीं पता कि आप इन आंकड़ों को किस तरह देखते हैं और हजारों लोगों की मौत हो चुकी होगी। मौत का आंकड़ा बढ़ता जाएगा। सर्वाधिक प्रभावित राज्यों में न्यूयॉर्क सबसे पहले है। आपको जानकर हैरानी होगी कि सिर्फ न्यूयॉर्क में संक्रमितों की संख्या बढ़कर साठ हजार से भी ज्यादा हो गई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.